RSSB की 12 भर्दियों का फर्जी विग्यापन वाइरल दोस्तों बोर्ड की चेतावनी ब्रामत कलेंडर पर विश्वास नय करें सोसल मीडिया पर विग्यापन देख पूस्ताच करने लगे युगा बोर्ड को विग्यपती जारी करके देना पड़ा सपस्टी करन कनीष्ट लेखाकार सुमिधा महिला स्वास्तेकारे करता सुमिधा नास भर्ती किर्शी प्रवेक्षक सुपरवाइचर और उप कवरपाल भर्ती जैसे नोकरियों का भी दावा एक तरफ सरकार चुनावी मोड पर जा रही है दूसरी और कई भर्तिया आयोग में अठके पड़ी हैं दोस्तो बिरुजगार नोकरी पाने के लिए आवेदन कर रहे हैं जहां नोकरी के लिए कोई विग्यापनिया विगपती आई वहाँ पर आवेदन करना शुरू कर दिय बिरुजगारों की इसी मजबूरी का फायदा कुछे एशमाजिक दताओ और जालसाज उठा रहे हैं युवाओं को ठगने के लिए तरे तरे के हत्कंडे अपनाई जा रहे हैं ताकि युवाओं से भर्ति के नाम पर राश्य वसुली जाशके परदेश में बिरुजगारो का विज्यापन जारी किया गया है जबकि यह विज्यापन पूरी तरे से जूटा जबकि यह विज्यापन पूरी तरे से जूटा है इस वाइरल मेसेज से युवाओं भर्मित हो रहे हैं दरसल सोसल मीडिया पर राजस्तान करमचारी चेन पोर्ड का फेक कलेंडर एक बार फिर वायरल हो रहा है इसमें सूचना सायक सीदी भरती कनिष्ट लेखाकार सीदी भरती सुविधा महिला स्वास्त करेकरता सीदी भरती सुविधा नस भरती सुविधा किर्शी प्रवेक्षक भरती सुपरवाइजर भरती उप करपाल भरती छातरवास अधिक्षक भरती प्र प्रिक्षियाओं के आईजन की तारिक और वक्त भी जारी किया गया था जैसे ही ये कलेंडर सोसल मेडिया पर वायरल हुआ उसके कुछी देर बाद करमचारी चेन बोड ने इस फर्जी इसको फर्जी करार दिया बोड ने भी एक विगिपती जारी कर सपस्टी करण दिया है क करमचारी चेन बोड की और से कहा गया कि बठती प्रिक्ष्याओं की तारिक्ष को लेकर जो कलेंडर जारी किया गया है वो पूरी तरह से कलत और फर्जी है बोड द्वारा इस तरह के किसी भी कलेंडर को जारी नहीं किया गया है ऐसमें ब्यारती सिर्फ उनी सुचना को अप्लोड की गई है वेब साइट को कंफरम कर आविधन करें